नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चंद्रशेखर खरे और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आ, जैसा कि आप में से बहुत लोगों को मालूम होगा, मैंने पिछला वीडियो डाला था आ, Note bending पर ऑन diatonic harmonica. तो वो उस वीडियो का Part वन था जिसमें मैंने Note bending करने की एक तकनीक बताई थी। इस वीडियो में हम उसके आगे की कुछ और तकनीकों की चर्चा करेंगे। तो पिछले वीडियो में मैंने जो तकनीक बताई थी वो ये थी कि अगर हम नोट को ड्रॉ करते टाइम अथवा ब्लो करते टाइम अगर हम जीभ को मुंह की ऊपर की सतह के पास ले जाते हैं और जो हवा है उसको दबा देते हैं, चाहे वो ड्रॉ एयर हो चाहे ब्लो एयर हो, आ, वैसा करने से नोट बेंड होती है। जो पिच है नोट की वो नीचे आ जाती है। डिपेंड्स कि आप कौन से होल में आ, बजा रहे हैं। अगर आप होल नंबर एक से लेकर छः के बीच में ड्रॉ नोट कर रहे हैं तो चूंकि वहाँ की जो पिच है वो ऊपर की पिच होती है compare to the blow note, इसलिए वो हमको ड्रॉ बेंड मिलता है। और सात से लेकर दस नंबर के होल में हमारा जो ब्लो नोट होता है उसकी पिच हायर होती है compare to the draw note, इसलिए हमको ब्लो बेंड मिलता है। तो एक बार देखिए कि वो किस तरह से हो रहा है। जीभ को मुंह के ऊपर की सतह यानी रूफ ऑफ the mouth के नज़दीक ले जाके हवा को दबा देने से, देखिए चार नंबर होल पे मैं कर रहा हूं और ये ड्रॉ नोट है। तो ये तो तकनीक हुई जो मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताई थी। इस वीडियो में जो तकनीक हम आ, जानेंगे वो इसके ठीक विपरीत है, यानी हम अपनी जीभ को मुंह के ऊपर की सतह के पास नहीं ले जाते हैं, बल्कि अचानक से मुंह के नीचे की तरफ खींच लेते हैं। वो खींचने से क्या होता है कि मुंह के अंदर जो हमारा वॉल्यूम होता है, अंदर की जो खाली स्पेस है, वो अचानक से बढ़ जाती है। अचानक से बढ़ जाने की वजह से हवा तेज़ी से अंदर की तरफ आती है अगर आप एक ड्रॉ नोट बजा रहे हैं। और ऐसा करने के लिए हम थोड़ा सा अपना जो लोअर जॉ है उसको नीचे की तरफ खींचते हैं और साथ में अपनी जीभ को भी नीचे की तरफ आ, साथ में अपनी जीभ को भी नीचे की तरफ खींचते हैं और उससे ये एक वैक्यूम क्रिएट होता है, एडिशनल वॉल्यूम अंदर क्रिएट हो जाता है, जिससे हवा तेज़ी से अंदर आती है और उससे नोट बेंड होता है। आ, इसका एक डेमो देखिए।
अब आप सोचेंगे कि हम ये जीभ को अंदर कैसे लें, तो मेरा सुझाव ये है कि अचानक से भी लेने की ज़रूरत नहीं है। अपनी जो टिप ऑफ the tongue होती है ना, ये हिस्सा, ये आ, जो नीच निचले आ, दांत होते हैं उनको टच करके रखिए और उसको धीरे धीरे से नीचे की तरफ खींचिए, आ, थोड़ा उसको टाइटन करके, यानी जीभ को थोड़ा टाइट कर लीजिए और नीचे की तरफ खींचिए। और जब आप खींच रहे हैं तो हवा को भी उतनी ही मजबूती के साथ, उतनी ही आ, ताकत के साथ अंदर की तरफ खींचिए, आपका नोट अपने आप बेंड हो जाएगा। एक बार फिर से इसका डेमो देखिए। आपका जो टिप ऑफ the tongue है, जीभ का सिरा, ये ज़रूरी नहीं है कि फिजिकली वो दांतों को टच करे। ये मैंने सिर्फ एक गाइडिंग मैकेनिज्म दिया है कि जो जीभ है और मान लीजिए मान दांत हैं, तो यहाँ पर से नीचे की तरफ वो मूव होगा और उसको एक प्रेशर के साथ मूव करना है नीचे की तरफ। आ, कुछ हद तक ये जो एक्शन है ना वो पिस्टन के जैसी है। अगर आपने कभी पिस्टन पंप चलाए हों या मान लीजिए आप होली खेलते हैं तो जो पिचकारी होती है उसको अंदर की तरफ जब खींचते हैं तो ये समझ लीजिए कि अंदर एक उसका एक फ्लैट हिस्सा होता है गोल, उसको पिस्टन कहा जाता है और उसको हम अंदर खींचते हैं, उससे वैक्यूम क्रिएट होता है, एडिशनल स्पेस क्रिएट होती है पंप के अंदर और पानी अंदर आ, आता है। और वो तेज़ी से हमको करना है। वो जो तेज़ी से करने के बाद एक्सेस प्रेशर जो है वो आपका नोट वेरिएशन लाएगा। देखिए सेम प्रेशर है तो नोट वेरिएशन नहीं आता है। जैसे हम अगर हम एक ड्रॉ नोट बजा रहे हैं और सेम प्रेशर के साथ बजा रहे हैं तो उसकी नेचुरल पिच पे वो बजता रहेगा। आप सेम प्रेशर बनाए रखिए, वो वैसे ही बजता रहेगा। लेकिन अगर आपने उसको ताकत के साथ खींचा और थोड़ा तेज़ी के साथ खींचा तो अचानक से ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप होता है और वो आपके आ, Note bending में सहायक होता है, बल्कि उसकी वजह से ही Note bending होती है।
अब मैंने जीभ को नीचे की तरफ खींच के उसको वहां टिका के रखा और प्रेशर बनाए रखा। जब प्रेशर बनाए रखा तो वो जो निचली पिच पे आके वो फिर ठहर गया। ये जो चीज़ है ये आपको हेल्प करेगी नोट बेंड करके और सही पिच पर जाने के लिए। तो ये हो गया आपका आ, दूसरा तरीका ड्रॉ नोट को बेंड करने का। आ, दोस्तों, मेरे अनुभव से ये जो तरीका है ये ब्लो नोट्स के अंदर कारगर नहीं होता है। कम से कम मैं इस तरीके को अपनाकर ब्लो नोट्स पर बेंड कभी नहीं कर पाया हूँ। तो ब्लो नोट्स पर बेंड करने का एक तरीका तो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, जो कि ब्लो नोट और ड्रॉ नोट दोनों पर कारगर है। लेकिन अब जब ब्लो नोट की बात आई तो ये जो आज तरीका मैंने आपको बताया है वो सिर्फ ड्रॉ नोट्स के लिए है, वो ब्लो नोट्स पर आ, मेरी दृष्टि से काम नहीं करता। तो मैंने जो पिछले वीडियो में आपको तरीका बताया था कि जो जीभ है उसको मुंह की ऊपरी सतह से नज़दीक ले जाके प्रेशर वेरी करना है आपको और उससे नोट बेंड होगा। एक और चीज़ बताता हूँ आपको, आ, अगर आप उस तरीके से ना करना चाहें तो भी एक तरीका होता है। हालांकि उसको करने के लिए आपको थोड़ी सी अपनी आदतों में परिवर्तन करना पड़ेगा। आ, जैसे मैं आ, अपनी जीभ को harmonica की जो निचली सतह होती है उसके साथ लगाता हूँ, कुछ इस तरह से होती है मेरी जीभ की सतह। तो मैं उसको आगे की तरफ अगर इस तरह ले जाता हूँ तो अगर आप देख पा रहे हो कि ये जो जगह है, जो खाली स्पेस है, वो किस तरह से कम हो रही है। तो इस ऐसा करने से भी प्रेशर वेरी होता है और आप यहाँ पर ब्लो बेंड्स कर पाएंगे। देखिए, तो यहाँ मैंने जीभ को फिजिकली लोअर जो harmonica की लोअर कवर प्लेट होती है उससे चिपका के रखा हुआ है और मैं या तो जीभ को हिलाता हूँ इस तरीके से, या कभी-कभी मैंने harmonica को भी अगर ऊपर की तरफ कर दिया तो भी मुझे सेम चीज़ मिलती है, सेम बेंड मिल जाता है, कुछ इस तरीके से।
आ, इसमें एक चीज़ का ध्यान रखिए कि ये जो harmonica में Note Bending की जो स्टाइल्स हैं ये अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से काम करती हैं, और जब आपको फास्ट प्लेइंग करना है और उस टाइम पे बेंड करना है तो आपको अलग-अलग तरीके की टेक्निक्स का यूज़ करना पड़ता है। आप मान लीजिए बहुत फास्ट कुछ पीस बजा रहे हैं तो उसके अंदर फिजिकली जीभ को टच करके बेंड लाने की तकनीक या फिर harmonica को ऊपर नीचे करने की तकनीक उतनी कारगर नहीं होगी, क्योंकि वो आपका स्पीड ख़राब कर देगी। तो किसी भी तकनीक को यूज़ कीजिए, लेकिन कहाँ पर कौन सी तकनीक सूटेबल है उसको देखिए और उसके बाद में आ, उसका इस्तेमाल कीजिए। तो आ, दोस्तों आज का lesson यहीं तक। मैंने आपको ये जो दूसरा तरीका बताया है इसको भी आप अपनाइए, ट्राई करके देखिए। और भी इससे जुड़ी कई इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो अपने आने वाले वीडियोस में मैं आपको बताता रहूँगा। अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो आप आ, मुझे कमेंट्स करके बताइए, कुछ अलग तकनीकें आपको पता हो उसके बारे में बताइए। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि मैं नई चीज़ों को जानने के लिए उत्सुक हूँ। कुछ चीज़ें अगर आपको पसंद नहीं आ रही हों या कुछ चीज़ें आप एडिशनली मुझसे जानना चाहते हो तो भी मुझे बताइए, तो मैं अपने आने वाले वीडियोस में उसकी चर्चा करूँगा और आपको उसका आ, पूरा लाभ दे सकूँगा। सो आज तक का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो पर।